अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ falafel और Pita bread की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये falafel मिडिल ईस्टर्न रेसिपी है और ये Pita bread में इसको रखकर सर्व किया जाता है। इसके साथ एक चटनी या सॉस बनाया जाता है जो तिल से या फिर ताहिनी से बनता है। इस तरह Pita bread को बीच में से कट कर कर पहले इसके अंदर सॉस मिलाते हैं और इसके बाद हम थोड़ा सा सैलड और इसके अंदर falafel के बॉल्स रखकर सर्व करते हैं। ये एक मिडिल ईस्टर्न रेसिपी है, सारे मिडिल ईस्टर्न के शॉप्स पर ये आसानी से मिल जाती है और ये पूरा बहुत हेल्थी भी रहती है। ये एक वेजिटेरियन रेसिपी है। ये जो falafel के बॉल्स होते हैं ये चने से बनते हैं। जो काबुली चना होता है जिसे हम चना बन, मसाला बनाते हैं तो उसी चने से ये falafel के बॉल्स बनाते हैं। ये falafel की रेसिपी आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कर कर देखना। ये ऊपर से ब्राउन हो जाता है, जब हम इसे अंदर कट करते हैं तो अंदर इस तरह का ब्यूटीफुल ग्रीन कलर का रहता है। इसके पहले हम Pita bread की तैयारी करते हैं। इसके लिए मैंने एक cup maida लिया है और वन बाई फोर्थ cup गेहूं का आटा है और हाफ cup ग्लास में वाटर ले लेना। इसमें एक tsp शक्कर और एक tsp yeast डाल देंगे। yeast को आप पानी में मिक्स कर देना और हम ये yeast को ब्लूम होने के लिए नहीं रखेंगे, इसको इमीडिएटली हम आटे में मिक्स कर देंगे। अब आप एक बाउल में एक cup maida है और ये वन बाई फोर्थ cup गेहूं का आटा है और थोड़ा सा salt है, हाफ tea spoon जितना salt ऐड कर लेना और इसको अच्छे से मिक्स कर कर इसके अंदर जो yeast का पानी है वो मिलाकर हम इसको मिक्स कर देंगे। ये आटा सॉफ्ट नहीं बनाना है, थोड़ा सा घट ही बनाना है। इस तरह बीच में एक वेल बना लेना और इसके अंदर ये yeast का पानी ऐड कर लेना। हाफ cup वाटर में इस घट डो बन जाता है। ये पूरा एक जगह नहीं आया तो मैं इसने इसको प्लेटफॉर्म पर ट्रांसफ़र कर दिया। अब इसको मैं थोड़ा सा नॉर्मल पानी मिलाकर एक घट डो बना लूँगी। हम पिज़्ज़े का डो बहुत सॉफ्ट बनाते हैं लेकिन इसका बहुत घट बनाना है और इसको टोटल पूरा फाइव मिनट्स के लिए इसी तरह गूंदते रहना है। फाइव मिनट्स आप पूरा गूंदने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा दो टेबल स्पून जितना ऑलिव ऑयल लगा लेना और इसको और दो मिनट और गूंदना। इसके बाद हम गुना हुआ डो को थोड़ी देर राइज होने के लिए रख देंगे।
अब इसको हम किचन टवल डालकर 10 से 15 मिनट के लिए इसी तरह राइस होने के लिए रख देंगे। 10 मिनट्स के बाद आप इसको निकाल लेना और हम इसको इसके छोटे छोटे पेड़े बनाकर इसके रोटियां बना लेंगे। इसको ये ज़्यादा राइस नहीं हुआ है, लेकिन कोई बात नहीं, क्योंकि हम इसको बेल कर बहुत देर रखेंगे तो इसमें ये राइस हो जाएगा। निकालने के बाद मैंने एक बार इसको फिर से गूंद लिया है। अब इसके बाद मैं इसके छोटे छोटे पेड़े बना लूँगी। मैं ये Pita bread स्मॉल साइज़ में बना रही हूँ क्योंकि बड़े साइज़ की Pita bread को खाने में मुश्किल होती है, वो हैंडल नहीं होता, वो बाजू से उसका falafel का बॉल निकल जाता है और सॉस भी इस पूरा फ्लिप होता है। तो तो इस बार मैं छोटे Pita bread बना रही हूँ। इसके लिए मैंने छोटे से आटे की लोई ली है, इसको हम बेल लेंगे। ये Pita bread में दो falafel के बॉल्स आसानी से आ जाएंगे। इस तरह पूरों को बेल लेना और एक ट्रे में रख लेना। इसके ऊपर किचन टवल डालकर हम इसको राइस होने के लिए रख देंगे जब तक हमारे पूरे falafel रेडी हो जाते हैं। मैंने ये काबुली चना लिया है, इसको एक दिन पहले ही धोकर भिगो कर रखा था। अब इसको मैं एक ग्राइंडर में थोड़ा सा धरधरा पीस लूँगी। मैंने धरधरा पीस लिया है। इसके बाद इसमें मैंने parsley ऐड किया है। Parsley भी एक cup ऐड करना है। आपने एक cup चने को भिगाया था, अब parsley एक cup है। इसके अंदर हाफ lemon juice ऐड करना है। Parsley coriander से थोड़ा डिफरेंट होती है, इसका टेस्ट भी डिफरेंट होता है। इसमें थोड़ा सा सौंफ के जैसी स्मेल आती है और इसका टेस्ट coriander यानी कि कोथमीर से थोड़ा डिफरेंट होता है। इसको इस मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम थोड़ा सा zeera powder ऐड करेंगे, एक tsp जितना, और इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। नमक भी एक tsp जितना ऐड करेंगे। बाद में टेस्ट देखकर इसको एडजस्ट कर लेना। और इसके अंदर हम काली मिर्ची ऐड करेंगे। फ्रेश ग्राउंडेड काली मिर्ची ही यूज़ करना। और थोड़ा सा एक इंच अदरक का पीस लिया है मैंने और दो garlic के पीसेस को भी कट कर कर रखा है, वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। सारे मसालों की क्वांटिटी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लेना। थोड़ा सा एक चुटकी dhaniya powder भी ऐड किया है मैंने। इसमें थोड़ा सा हाफ tsp जितना baking soda भी ऐड करेंगे हम। इन सबको मिक्स कर लेना। इसके बाद मैं इसमें one by fourth cup maida add करूँगी। ये वन cup चना लिया था मैंने भिगोने से पहले, अब इसके हिसाब से मैं one by fourth cup maida add कर लूँगी। Maida ऐड करने के बाद आप इसको मिक्स कर लेना। इसके बाद हम इसको फिर एक बार ग्राइंडर में, ग्राइंडर के जार में डालकर फिर से ग्राइंड कर लेंगे। ये धरधरा है तो अब नेक्स्ट टाइम जब हम पीसेंगे तो ये बिल्कुल फाइन हो जाएगा और इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी रहेगा वो इसका maida सक कर लेगा। इसके अंदर थोड़ी सी मैं लाल मिर्ची भी ऐड कर रही हूँ। ये कायन पेपर है, कायन पेपर भी थोड़ा स्पाइसी होती है।
अब इसके बाद आप इसका थोड़ा सा टेस्ट देख लेना है तो इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी काली मिर्ची और लगेगी तो थोड़ी सी काली मिर्ची और थोड़ा सा नमक और ऐड करूँगी मैं। अब इसके बाद हम लास्ट में इसके अंदर जो हमने गार्लिक को कट कर कर रखा था, वो ऐड कर देंगे। और उसके बाद मैंने एक हाफ़ ऑनियन को भी बहुत बारीक कट कर कर रखा है, वो चॉप्ड ऑनियन भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। इसके बाद हम ये चॉपर में डालकर फिर एक बार इसको ग्राइंड कर लेंगे। अगर चॉपर नहीं है तो आप ग्राइंडर में भी इसको ग्राइंड कर लेना। ये इस तरह का फाइन पेस्ट बन गया है। अब इसको हम बिल्कुल हल्के हाथ से बॉल्स बना लेंगे। जिस तरह हम गुलाब जामुन के बॉल बनाते हैं बिल्कुल हल्के हाथ से, उसी तरह हल्के हाथ से बनाना है। अभी ये देखने में बिल्कुल सॉफ्ट है, लेकिन ये ऑयल में डालने के बाद खुलेंगे भी नहीं और बहुत अच्छे से फ्राई भी हो जाएंगे। इस बीच मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है और उसके अंदर हम इसको बैचेस में फ्राई करेंगे। पूरे एक साथ नहीं डालना, एक कढ़ाई में जितने आते हैं उतने ही डालना। स्टोव का फ्लेम मीडियम पर रखा है, जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा मीडियम फ्लेम पर फाइव मिनट्स तक पकाना है। डालने के बाद पाँच मिनट तक आप चमचा नहीं लगाना, ये जब गोल्डन ब्राउन के कलर के हो जाएंगे तब ये खुद ही ऊपर आ जाएंगे। अब ये एग्जैक्टली फाइव मिनट्स के बाद ये खुद ही ऊपर आ गए हैं, तो इस टाइम पर मैं थोड़ा सा इसको पलट दूंगी और इसको हम जब पूरा फ्राई हो जाएगा तब हम इसको निकाल लेंगे। अब ये अच्छे से फ्राई हो गया है तो मैं अब इसको निकाल लूँगी। इस तरह तीन या चार बैचेस में फ्राई कर लेना। पूरे फलाफल के बॉल्स को फ्राई करने के बाद एक पैन गरम कर लेना। इसके बाद जो हमने Pita bread को बनाकर रखा है हम उसको सेक लेंगे। इसको ऑयल या फिर बटर कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसको बस आप एक स्टोव पर पैन गरम कर लेना और उसके ऊपर रख देना। तो ये गरम तवे पे बस थर्टी सेकेंड्स एक तरफ करना, उसके बाद आप इसको फ्लिप कर कर थोड़ा सा कॉर्नर्स को प्रेस करना, क्योंकि इस तरह कॉर्नर्स को प्रेस करने से ये अच्छे से फूल जाती है। दो साइड से सेकने के बाद निकाल देना। ये मैंने छोटे साइज़ के बनाया है तो मैं एक पैन में दो बना लूँगी एक साथ। सारे Pita bread बनाने के बाद falafel और Pita bread को असेंबल करना और इसको सर्व कर लेना। और एक बार मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।